Everyone good evening and welcome back to my new blog तो जी शाम का वक्त हो गया है और आज है दिन फ्राइडे का। तो शुक्रवार का दिन स्कूल टाइम पे तो मुझे अच्छा लगता ही है जब बच्चों के स्कूल रहते हैं, क्योंकि सैटरडे संडे ऑफ़ रहता है। अभी तो फ़िलहाल छुट्टी है, लेकिन एक जो फ्राइडे की वाइब होती है ना, वो अलग होती है। आज मैं सोच रही थी बच्चों के लिए कुछ अच्छा सा बनाया जाए, काफ़ी दिन हो गए हैं और बच्चे डेली ना बाहर से कुछ ना कुछ डिमांड करते रहते हैं, मम्मा अभी बाहर से ये मंगवा दो, वो मंगवा दो। लेकिन रोज़ रोज़ बाहर से तो पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो मैंने क्या किया है ना कि रोज़ रोज़ बाहर से चीज़ें ना मंगानी पड़े, उसका सॉल्यूशन जो है अपने घर में ही मंगा लिया है। ये देखिए, मिलिए मेरे नए दोस्त से। यह है अगारो का रिजेंसी डिजिटल एयर फ्रायर। इतना बढ़िया एयर फ्रायर है ना, और आप इसमें न जाने कितनी चीज़ें जो है ना इजीली बना के, कम ऑयल में बना के ना खा सकते हो। आज जो है ना मैं इसी में बच्चों के लिए कुछ चीज़ें बनाने वाली हूँ, लेकिन उससे पहले ना चीज़ें बनाने से पहले मैं एक छोटा सा जो है डेमो देती हूँ कि ये जो अगारो का रिजेंसी डिजिटल एयर फ्रायर है, ये किस तरीके से आपको यूज़ करना है और फिर आगे जो है मैं आपको recipe दूंगी।
अब मिलवाती हूँ आपको अपने नए दोस्त से। ये है अगारो का रिजेंसी डिजिटल एयर फ्रायर। इसका डिज़ाइन बहुत स्लीक है और ये देखने में भी बहुत सुंदर लगता है। इसके रेटिंग्स भी बहुत अच्छी है अमेज़ोन पे। आप चेक करेंगे ना तो आपको पता चलेगा। तो का ये Regency digital air fryer regular air fryer से कहीं ज़्यादा है। इसके फ्रंट में ना अवन की तरह डोर है और इसमें सबसे पहले जो आपको मिलता है वो मिलती है ड्रिप प्लेट। ये जो ड्रिप प्लेट है ना, इसको लगा कर रखना होता है। इससे क्या होता है कि जब आप कुछ बना रहे हो और कुछ भी ड्रिप होता है तो इसी प्लेट में जो है आकर गिर जाता है। तो इससे क्या होता है कि एयर फ्रायर जो है ना, वो गंदा भी नहीं होता है। इसके बाद इस एयर फ्रायर के साथ आती है ये क्रिस्पर ट्रे। ये अवन ट्रे की तरह हम इसको यूज़ कर सकते हैं और ये रीहीटिंग और डिहाइड्रेशन के लिए बेस्ट है। और इसमें ना आप चिप्स वगैरह भी जो है इजीली बना सकते हैं और कड़ी पत्ता जैसी चीज़ें होती हैं ना, उसको भी आप डिहाइड्रेट कर सकते हैं। तो ये कुछ इस तरीके से लगती है, कुछ इस तरीके से जो है इसको लगाना होता है। उसके बाद इसके साथ मिलते हैं आपको ये सिलिकॉन के मिट्स और इनका यूज़ आप तब करते हैं जब ट्रे आपको निकालनी होती है, क्योंकि इस तरीके से ट्रे का यूज़ करते हैं एयर फ्रायर के अंदर तो क्योंकि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है तो ये ट्रे बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है, इस वजह से आपको मिट्स का यूज़ करना होता है। अब इसके साथ जो है आपको मिलती है ये स्क्वायर बास्केट। इसको तो आपने सभी एयर फ्रायर के साथ देखा होगा और इसमें ना बहुत सारी चीज़ें आप बना सकते हैं, बहुत सारी रेसिपीज़ बन जाती है। इसके साथ आता है ये हैंडल टूल, जिसको यूज़ करके आप अपने बास्केट को ईज़िली अंदर भी रख सकते हैं और साथ में बाहर भी निकाल सकते हैं। और ये आता है एक लॉक के साथ, लॉक बास्केट को और ज़्यादा सिक्योर कर देता है। तो देखिए इस तरीके से आप इसको अंदर रख सकते हैं और जब यूज़ हो जाए तो इस तरीके से बहुत इजीली ही ये बाहर भी निकल आती है।
जो चीज़ इस एयर फ्रायर के साथ आपको मिलती है वो है ये राउंड बास्केट। इसमें आप बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं, जैसे कि आप इसमें french fries बना सकते हैं, नट्स होते हैं ना, उनको भी बहुत इजीली रोस्ट कर सकते हैं। और इसके साथ ही आता है ये हैंडल टूल। इससे राउंड बास्केट को एयर फ्रायर में आसानी से जो है आप अंदर डाल भी सकते हैं और बहुत आसानी से जो है ना इसी हैंडल टूल की हेल्प से आप इस बास्केट को आराम से निकाल भी सकते हैं। इसके साथ ही आते हैं ये स्क्रूअर्स। इससे आप सीख, टिक्का, कबाब सारी चीज़ें बहुत इजीली जो है घर पे ही बना सकते हैं, वो भी बहुत कम तेल के साथ। एयर फ्रायर की कैपेसिटी है 12 लीटर और 1800 वॉट और टेम्परेचर रेंज है 80 डिग्री सेल्सियस से 220 डिग्री सेल्सियस तक। ऊपर की तरफ है ये डिजिटल टच डिस्प्ले। यहाँ से आप एयर फ्रायर के फंक्शंस को कंट्रोल कर सकते हैं, टच करके मशीन को ऑन कर सकते हैं। बहुत सारे फंक्शन डिस्प्ले होने लगेंगे और यहाँ से आप टाइमर को भी सेट कर सकते हैं और साथ में टेम्परेचर को भी सेट कर सकते हैं। और तरीके से जो है ना आप इसमें बहुत सारी रेसिपीज़ जो है ना वो ट्राई कर सकते हैं। का लिंक मैंने दे दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ पर से इसको परचेस कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको recipe देती हूँ। पहले आज ना मैं बच्चों के लिए french fries बनाने वाली हूँ और एयर फ्रायर की यही ख़ास बात होती है कि आप बहुत कम तेल में बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें जो है ना वो बना सकते हैं। यहाँ पर ना मैंने तीन बड़े साइज़ के आलू ले लिए हैं और इनको जो है ना पील करना है पहले अच्छे से और उसके बाद आपको इनको कट करना है जैसे कि french fries की शेप होती है। और उसके साथ ही मैंने पानी भी चढ़ा दिया है, तो इसमें थोड़ा सा गर्म पानी का भी जो है ना यूज़ होगा। अब यहाँ पर मैं कर लूँगी कटिंग। तो अभी french fries जो कट करते हैं ना तो वो थोड़ा सा प्रोफेशनल होते हैं, शायद वो मशीन से करते हैं। तो फ़िलहाल घर में तो देखिए इसी तरीके से ही इसको मैं कट कर सकती हूँ। तो मैंने अच्छे से जो है जितना मुझसे हो सका मैंने इसको कट कर लिया है, लंबा लंबा कट किया है। और यहाँ पर ना मेरी हेल्प करवा रही थी वंशिका, क्योंकि आपको पता ही है कि जब बच्चों की फेवरेट चीज़ बनती है ना तो बच्चे बड़े खुश होके जो है हेल्प करवाते हैं। तो बस यहाँ पर देखिए मैंने तीनों आलू को अच्छे से जो है कट कर लिया है। और अब इसमें आपको बिल्कुल गर्म पानी जो है ना, जैसे उबलता हुआ पानी होता है वो डालना है और थोड़ा सा इसमें ऐड करना है नमक। और अब हम इसको ढक कर रख देंगे करीब पंद्रह मिनट के लिए। अब जब तक हमने इसको ढक के रखा है तब तक मुझे एक चीज़ और जो है वो भी बनानी है, तो उसकी तैयारी मैं कर लेती हूँ। मैं बनाने वाली हूँ पनीर टिक्का। और पनीर टिक्का के लिए सबसे पहले येलो कैप्सिकम जो होती है ना उसके बीज मैंने निकाल लिए हैं और इनको स्क्वायर शेप में जो है मैं कट करूँगी। इसमें मैं ग्रीन कैप्सिकम भी ऐड करूँगी, आप चाहें तो रेड वाली भी ऐड कर सकते हैं। मैंने पहले भी बनाया था तो मैंने उसमें रेड वाली भी जो है ऐड की थी। और साथ में अब हम इसमें जो है प्याज भी कट करेंगे और पनीर। अब थोड़ा सा बेसन ले लिया है और इसमें एक बड़ा चम्मच जिंजर गार्लिक का जो पेस्ट होता है वो डाला है।
और यहाँ पर मैं एक चीज़ आपको बताना भूल गई, मैं आ, मतलब मुझसे भी मिस हो गया था। इसी वक्त आपको यहाँ पर गरम करके तेल डालना है, चाहे सरसों का तेल हो चाहे रिफाइंड ऑयल, जो भी आप यूज़ करते हो, गरम करके आपको तेल ज़रूर डालना है। मैंने बाद में ऐड किया था, वो क्लिप मिस हो गई। उसके बाद सारे ड्राई मसाले और दही इसमें ऐड करेंगे और इस मिक्सचर को अच्छे से जो है ना इस तरीके से मिक्स करेंगे। बहुत अच्छे से आपको इसको मिक्स करना है। और अब जैसे ही ये मिक्स हो जाएगा, सारी सब्ज़ी जो है इसमें ऐड कर देंगे। और मैं इसमें अभी प्याज भी ऐड करूँगी। मैंने एक टमाटर भी ऐड किया था, मतलब टमाटर को भी ना स्क्वायर शेप में ही कट करना है, बीच में से उसके बीज सारे निकाल दे रहे हैं। और बस यहाँ पर देखिए पनीर भी इसको ऐड कर दूँगी, पनीर भी इसमें। और साथ में इसमें भी हल्का सा पानी ऐड करूँगी क्योंकि मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा था ना, तो इसको मिक्स करने में प्रॉब्लम हो रही थी। अच्छे से मिक्स कर दिया है। ये मैरिनेट होगा करीब आधा घंटे के लिए। इसको रख दिया है साइड में। और तब तक ये जो आलू हमने रखे थे इसको अच्छे से धो लिया है और धोने के बाद इसको मैंने सुखा लिया था टॉवल पे रखकर। और अब हम इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच ऑयल, छोटा चम्मच, साथ में थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी काली मिर्च भी मैंने इसमें ऐड कर दी है। अब ये जो राउंड वाली बास्केट है इसके अंदर मैं बनाऊंगी बच्चों के लिए french fries. तो बंद करने में थोड़ा सा ये टाइट हो रही थी, तो यहाँ पर देखिए अब इसको हैंडल की हेल्प से जो है हम एयर फ्रायर के अंदर जो है ना इस तरीके से डालेंगे। अब कर देते हैं इसको बंद और टेम्परेचर सेट कर देते हैं। तो मैं यहाँ पर देखिए 200 डिग्री टेम्परेचर मैंने रखा है इसका और साथ में 20 मिनट के लिए इसका जो टाइमर है वो सेट कर दिया है। अब उधर french fries जब तक बन रहे हैं और तब तक पनीर टिक्का के लिए चटनी बना लेते हैं, क्योंकि पनीर टिक्का का मज़ा जो होता है ना वो बिना चटनी के अधूरा है। खूब सारा हरा धनिया और हरी मिर्ची ले ली है। जो दही वाली चटनी बनती है ना हरी वाली, वो मैं बना रही हूँ। थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है इसमें और यहाँ पर मैं इसमें थोड़े से काजू ऐड करूँगी। काजू ऑप्शनल है पूरी तरीके से, लेकिन यकीन मानिए अगर आप ऐड करते हैं तो इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। अब ऐड करेंगे दही और इसको बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। तो जब तक ये इतने काम हो रहे थे ना, तब तक वो जो पनीर है टिक्के के लिए जो हमने पनीर को मैरिनेट करके रखा था सब्जियों के साथ, वो भी जो है ना पूरा हो चुका था। यहाँ देखिए बढ़िया सी चटनी बनके रेडी है, कलर भी बहुत अच्छा आया है। 20 मिनट हो चुके हैं, french fries बनके बिल्कुल रेडी है। और यकीन मानिए बच्चों को इतने पसंद आए थे ना, वो तो मुझसे बोल रहे थे मम्मा दोबारा बनाओ आप। तो मैंने बोला नहीं अभी तो ये एक बार में इतना ही बनेगा, क्योंकि इसके बाद मुझे पनीर टिक्का भी बनाना है, मैं नेक्स्ट डे तुम्हारे लिए ज़रूर बनाऊंगी। देखिए घर में बिल्कुल कम तेल में और इतने बढ़िया french fries बन के हो गए हैं रेडी। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करना, ठीक है। उसके बाद जो है मैंने फटाफट से देखिए टिक्के जो है वो रख दिए हैं माइक्रोवेव में इस तरीके से क्रिस्पर जो ट्रे आती है उसके ऊपर ही, और बस अभी टेम्परेचर सेट कर देंगे यहाँ पर।
और उसके बाद जो है ना गर्मा गर्म टिक्के और साथ में हरी चटनी, मज़ा आ गया था। तो ये था बस छोटा सा वीडियो आ, कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा।